है नमस्ते गाइस तो यह है मेरा नया रेडमी नोट एइट प्रो फोन जो आपने अलड़ी इसका रिवीव और स्कान बॉक्सिंग अप मेरा लास्ट वीडियो में अलड़ी आप देख चुके है तो आज इस एपिसोड में बात करेंगे इसको कैसे हम गुगल प्ले स्टोर इं अगर आप चैना में फोन लिया तो इस फोन में हम गुगल प्ले स्टोर कैसे इंस्टाल करेंगे इसी के बारे में आज डिसकस करेंगे तो बेसिकली क्या होता है जब चैना में गुगल टोटली बैंड है जो जो भी आप फोन यहां पर लेंगे ना उस पर गुगल इंस्टा नहीं रहता है तो आपको खुद इंस्टॉल करनी पढ़ती है तो इसको जब मैंने फहॉन लिया आप फोन लिया तो चैनी रहता है लांग्वेज़ मिश करवाया लांग्वश स्टॉर में जाए यह माइका एप स्टोर है प्रींस्टाल तो जैसे वो बेसिकली चैनीज में आजाता है तो आप स्किप कीजिए आप इस टिप कॉप्शन है स्किप कीजिए उसके बाद सर्च इंजिन में सर्च इंजिन में आप खाली Google Play Store टाइप कीजिए जैसे मैं कर रहा हूं अभी कह आप गए यार ये सा गुगल गुगल प्ले स्टोर जब सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा गुगल प्ले स्टोर यहां पर तो इसको आप क्लिक कीजिए और धेन continue तो normally जो होता है उसी process आपको automatic आपको login करना पड़ेगा तो अगर आपको चाइना में ही करना है तो इससे पहले आपको VPN करनेट करके यह करना पड़ेगा अगर आपके पास VPN नहीं है तो यह install नहीं होगा अगर आप चाइना के बाहर है तो आप ऐसे कोई भी local network को connect करके आप अराम से आसान इसे आप इसको कर सकते तो basically मैंने और इसमें install कर चुका हूँ आप देख सकते मेरे phone में YouTube है YouTube है तो मतलब Google का सारे के सारे products है इस पर that's it so I hope एवीडियो आपको I hope this video has been useful to you अगर आपको कोई question है तो please मुझसे पूछे मैं तुरंद आपको जवाब जायता हूँ until then have a nice life, bye